अभी गूगल में जाएं और सर्च करें www.samajayakya.in और यहां पे आपको मिलेंगी जो भी अभी चल रही है सरकारी नौकरी उसके नोटिफिकेशन और अप्लाई करने के लिंक। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ अगली वीडियो का अपडेट पाने के लिए। Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force है, पैरामिलिट्री फोर्सेस है, ज्वाइनिंग से जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन को स्पेशल एपिसोड मिलते रहेंगे।
नमस्कार दोस्तों, लेकर आ गया हूं आपके लिए ट्रेड्समैन, फायरमैन, फायर फिटर की वैकेंसी का फॉर्म फिलअप करने की वीडियो। तो वीडियो को आते ही लाइक कर दो, शेयर कर दो ताकि मुझे मोटिवेशन यहां पे मिल सके। तो देखो यार, आपको सिंपल सी बात बताता हूं, जिसको पूरी डिटेल चाहिए प्लीज वो ये वाली वीडियो देख लो। आज की वीडियो में मैं किस किस पॉइंट को कवर करूंगा कि फॉर्म कहां भेजना है, डॉक्यूमेंट्स क्या भेजने हैं, फॉर्म के साथ स्टाम्प्स कितनी लगानी है, फोटोग्राफ्स कितनी भेजनी है, एनवलप आप लोगों ने जो भेजने हैं वो कितने भेजने हैं और रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर क्या है, कहां पे है कहां पे नहीं है, सारा कुछ इस वीडियो में कवर होगा। तो यार वीडियो को लाइक किया करो, शेयर किया करो ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल सके। अगर आप सोचते हो आपके लाइक से मुझे पैसा मिल रहा है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। चलिए तो सबसे पहले एड्रेस की बात करते हैं। तो आपने जो फॉर्म भेजना है वो commanding officer 5133 ASC BN pin 905133 C/O 99 APO, ये आपने फ्रंट पे एनवलप के लिखना है, ये चीज याद रखिएगा। क्या लिखना है? 2 TO2, आपने लिखना है TO2 और उसके नीचे आपने लिख देना होता है ये एड्रेस कंप्लीट, याद रखिएगा, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखिए, ये आपका एड्रेस फाइंड हो गया। अब थोड़ा सा चलते हैं नीचे और अगले पेज पे चलते हैं, डॉक्यूमेंट की बात करते हैं क्योंकि अगला सवाल यहां पे डॉक्यूमेंट का है। चलिए तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं ये जानना भी यहां पे बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले देखो, photocopies of following document certificate नीचे लिखे हैं। चलिए क्या लिखा है, कहते हैं 3 self attested passport size photographs, एक आपने पेस्ट करनी है top right corner of the application, एक चीज। दूसरी आपने पेस्ट करनी है एक्नॉलेजमेंट कम कॉल लेटर के ऊपर। तीसरी आपने पेस्ट करनी है एडमिट कार्ड के लिए रिटन एग्जामिनेशन। तो ये 3 फोटो ही आपने भेजनी है, इसके अलावा ज्यादा फोटो नहीं भेजनी है। साइज कितना है वो यहां पे नहीं बताया, आगे देखते हैं। अब देखिए सारे डॉक्यूमेंट आपने अटेस्टेड भेजने हैं। अटेस्टेड क्या होता है कि आप लोग किसी गस्टेड ऑफिसर से अटेस्ट करवा लें। उसके बाद आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट, यानी कि आप 10th हो 12th हो, जो भी आपने पढ़ा है उसके सारे certificate. Date of birth certificate, अब डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जिनके पास नहीं होगा, एक काम करना, वो अपनी मार्कशीट से या डिप्लोमे से काम चला लें तो बेस्ट रहेगा। अब जिनके पास नहीं है वो इतनी जल्दी बनवा तो नहीं सकते हैं, तो वो भी फॉर्म को जरूर अप्लाई करें अपनी 10th की मार्कशीट के ऊपर ही।
कास्ट सर्टिफिकेट सबको नहीं चाहिए, डिस्चार्ज सर्टिफिकेट सबको नहीं चाहिए, जिनके पास होगा वो कर सकते हैं। अगला यहाँ पे सर्टिफिकेट है ये गेम्स का, स्पोर्ट्स का। अगर आपने कोई गेम स्पोर्ट्स की खेली है तो आप भेज सकते हो, बस यही। आगे इन्होंने लिखा है सेल्फ एड्रेस एनवेलप, यानी कि जो आपने खाली लिफाफा भेजना है। खाली लिफाफा क्या होता है, आपने एक एक्स्ट्रा लिफाफा भेजना है एनवेलप, जिसपे आप लोगों ने 25 रुपए की स्टाम्प डाल के उसके अंदर भेजनी है। याद रखिएगा 25 रुपए की स्टाम्प, कितने की, 25, इससे ज्यादा नहीं। ये आप चिपकाइएगा मत, बस बीच में भेज दीजिएगा। लेकिन उसके ऊपर अपना जो एड्रेस है ना वो कंप्लीट लिख दीजिएगा, टू लिखना है टू, और नीचे अपना कंप्लीट एड्रेस आपने लिख देना है। ये चीज ध्यान रखिएगा। ये खाली इन्वेलप भेजना है, जिसको नहीं समझ आएगा कमेंट कर देना। खाली लिफाफा लेना है, उसके ऊपर अपना एड्रेस लिखना है, क्योंकि उसके अंदर ना आपका एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन, ये छोड़िए, ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट हमको नहीं भेजना है, ये जरूरी नहीं है, सबके लिए नहीं है ये। अब हम आ जाते हैं नीचे नीचे किस पे, फॉर्म को अप्लाई करने पे। तो सबसे पहले रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर आप लोगों ने लिखना है। देखिए मैं आपको रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर यहां पे बताना चाहूंगा क्या होता है। रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर होता है जब कोई भर्ती निकलती है। ये फॉर्म निकला था 13 तारीख को, ठीक है, 13 तारीख को, यानी कि इसका नोटिस नंबर बनेगा 13/2019। बट क्या ये आपने लिखना है, क्या ये आप लोगों ने लिखना है? मैं दोस्तों आपको सजेशन देता हूं कि आप लोग ये ना लिखें। क्यों ना लिखें? क्योंकि इन्होंने ना इसमें मेंशन नहीं किया है, तो आप इसके बिना ही फॉर्म भेजें तो बेटर रहेगा, क्योंकि ऐसे हो सकता है वो रिजेक्शन डाल दें, हो सकता है वो 7वां महीना 2019 करना हो, क्योंकि इंडियन आर्मी की Website पे ये फॉर्म कब एडवर्टाइज होता है ये उस हिसाब से नोटिस नंबर भी होता है। आप 2-3 दिन वेट करना चाहते हो तो कर सकते हो, हो सकता है इंडियन आर्मी की Website पे ये फॉर्म जब भी रिप्रेजेंट हो तब नोटिस नंबर आपको मिल जाए। फिलहाल अभी इसके लिए रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर नहीं है, तो मैं आपको यही बोलना चाहूंगा इसे आप छोड़ दीजिए। फिर से बता दूं, ये रहा एड्रेस। अब फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, देखो यहां पे आपने अफेक्स रिसेंट सेल्फ अटेस्टेड, यानी कि इस फोटो पे आपने क्रॉस साइन यहां से शुरू करने हैं, यहां पे खत्म कर देने हैं। इस तरह से आपने साइन भी आपने इस पे करने हैं फोटो लगा के। अब यहां पे आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, cook, tradesman, fireman, engine driver, जिस भी पोस्ट के लिए करना है यहां पे लिख दो। आपका नाम बड़े अक्षरों में, पापा का नाम बड़े अक्षरों में, डेट ऑफ बर्थ यहां पे आएगी डेट, जैसे मेरी डेट ऑफ बर्थ है 25/02/1996, इस तरह से। अब देखिए कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस में क्या फर्क होता है। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस वो होता है जहां पे आप अभी रह रहे हैं, आपका अपना घर कहां है वो है परमानेंट एड्रेस। आप हॉस्टल में हैं, आप कहीं रेंट पे रह रहे हैं, तो दोस्तों उसे कहते हैं कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। ये क्यों मांगते हैं कि अगर आपको चिट्ठी वगैरह भेजनी है तो ये यहां पे भी भेज दें, यहां पे भी भेज दें। तो अब आपका पुलिस स्टेशन कहां पड़ता है, जैसे मेरा गंग्याल है, स्टेट कौन सी है वो बताओ, आपका हाउस नंबर, स्ट्रीट, विलेज जो है वो बताओ, पोस्ट ऑफिस बताओ, डिस्ट्रिक्ट बताओ, पिन कोड बताओ। तो ये चीजें हैं।
ओहो क्या हो गया, चलिए नीचे आते हैं। अब आते हैं 7 नंबर पे, यहां पे सीरियल नंबर डालिए 01। आप 10th पढ़े हैं, 12th पढ़े हैं, स्मॉल से शुरू कीजिएगा, जैसे 10th 12th graduate. उसके बाद आपने किस स्कूल कॉलेज से की है ये वो बताइए। आपकी बोर्ड यूनिवर्सिटी, जैसे कोई स्टेट बोर्ड का है, यूपी बोर्ड का है, जम्मू एंड कश्मीर बोर्ड का है, सीबीएसई बोर्ड का है, तो ये चीज यहां पे आएगी। परसेंटेज ऑफ मार्क्स, आपकी कितनी परसेंटेज है उस क्लास में, वो यहां पे लिखिएगा, ठीक है। अब देखिए यहां पे आगे है कैटेगरी, आप किस कैटेगरी के लिए हैं, जर्नल यानी कि open category, schedule caste, schedule tribal और ओबीसी। ये टिक लगा दीजिएगा आप जिस भी कैटेगरी के होंगे। जिनके पास कोई कैटेगरी नहीं होती वो जर्नल में आते हैं, ठीक है। अब देखिए whether belonging to please tick to choose, आप फिजिकल हैंडीकैप, एक्स सर्विसमैन या फिर मिलिट्री सर्विस मेरे ख्याल से ये होगा, या फिर अदर। अगर कोई भी नहीं है तो इसको छोड़ देना, क्रॉस लग देना, क्रॉस भी नहीं करना, इसको रहने देना, टिक नहीं करना। अब आते हैं नीचे, ये एक्स सर्विसमैन का, इसको छोड़ दीजिए, इसको कुछ नहीं करना, आपने नहीं लिखना। फिजिकल कैटेगरी ये भी आपने नहीं लिखना है। अब और नीचे चलते हैं, 11 नंबर, अगर आप इंप्लॉयमेंट एक्सचेंज के साथ रजिस्टर्ड हैं तो यहाँ पे यस कीजिए, अदरवाइज नो कर दीजिएगा। जिनको पता है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का वो तो फिर डिटेल भी यहाँ पे फिल कीजिएगा कि आपने कहाँ काम किया है कहाँ नहीं, थोड़ा सा लिख दीजिएगा, अदरवाइज इसको रहने दीजिए, इसको नो कर दीजिएगा। नीचे है 12 नंबर की क्या आपने कभी सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विस में जॉब की है या आप ही कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो उसकी डिटेल दे दीजिएगा। अब नीचे आते हैं, यहाँ पे डिक्लेरेशन में यहां लिखिए डेट, यहां पे लिखिए अपनी प्लेस, जैसे मैं जम्मू का हूं तो मैं लिखूंगा जम्मू, अपने सिग्नेचर कीजिए। ये ऑफिस रिकॉर्ड के लिए है, ये आपने फिल नहीं करना। अब आते हैं नीचे एक्नॉलेजमेंट कम कॉल लेटर, यहां पे नाम, date of birth 25/02/1996, father name, correspondence address वही, एप्लीकेशन नहीं लिखना, रीजन नहीं लिखना, डेट ऑफ रिपोर्टिंग नहीं लिखना, वेन्यू नहीं लिखना, इंडेक्स नहीं लिखना, सिर्फ आपने अपना name, date of birth, father name लिखना है और यहां पे फोटो लगा दीजिएगा सेल्फ अटेस्टेड, अपने साइन करके, ठीक है। अब आते हैं नीचे, कुछ नहीं करना हमने इसको। चलिए अगला है यहाँ पे name, date of birth, father name लिखिए, फोटो लिखिए और अपने छोटे से साइन कीजिएगा, ज्यादा बड़े मत साइन कीजिएगा इसके ऊपर, और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, पुलिस अपना एड्रेस, बस, और कुछ भी आपने इसके अंदर नहीं करना है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे एक एक चीज करके सारा कुछ कवर हो गया, इन्वेलप का पता लग गया, रिक्रूटमेंट नोटिस का पता चल गया, फोटोग्राफ कितनी भेजनी है, सेंड फॉर्म स्टाम्प कितनी भेजनी है। अगर आप अभी तक वीडियो को देख रहे हैं, आपका कोई सवाल है तो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पे मुझे स्पेशल भेज दीजिएगा अगर आप चाहते हैं मैं एक और वीडियो बना दूं इसके लिए। बाकी देखिए आप हमारे दूसरे चैनल साजन भगत को भी सब्सक्राइब कीजिए, उसमें मैं शेयर मार्केट के बारे में डालना शुरू कर चुका हूं। उम्मीद करता हूं वो चैनल आपको पसंद आ रहा हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। बाकी अगर आप इंडियन आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारी इंडियन आर्मी की स्पेशल प्लेलिस्ट जो है वो जरूर देखिएगा। ओके फ्रेंड्स, samajayakya क्या?